बैन के बाद लोटे हार्दिक पांडिया ने जीत के बाद किया ये ट्वीट कप्तान विराट कोहली बिरत कोहली के नित्रित्व में एक और संतलित हर फनौला प्रदर्शन के दम पर भारत ने माउंट माउंग गानुई में खेले गए इसी के साथ भारत ने पांच मैचों की वन अड़े सीरीज पर भी अपना कबड़ा जमा लिया है इस में बैन के बाद लोटे टीम इंडिया के ओल राउंडर हार्दिक पांडिया का परफॉर्मेंस बेहद शांदार रहा हार्दिक पांडिया ने तीसरे वन अड़े में 10 ओवर में 45 रन देकर दो विकेट लिये इसके साथ ही मैच में उन्होंने न्यूजीलेंड के कप्तान केन विलियमसन का शांदार कैच भी लपका सितंबर 2018 के बाद यह हार्दिक पांडिया हार्दिक पांडिया का पहला मैच है सितंबर में एशिया कप के दोरान वेग चोटिल हो गए थे जिसकी वज़े से टीम में उन्हें शामिल नहीं किया गया था औस्टेलिया के खिलाफ सीरीज से पहले उन्होंने कौफी विद्ध करण में महिलाओं के लिए कुछ अमर्यादित टिपणी की थी जिसके बाद उन पर बैन लगा दिया गया था बी सी सी आई के दखल के बाद पांडिया से बैन हटा और उन्हें सीरीज में दुबारा मुका दिया गया मैच में हार्दिक पांडिया के परफॉर्मेंस की जमकर तारीफ हो रही है मैच और सीरीज जीतने के बाद हार्दिक पांडिया अपने ओफिशियल टेवर्टर हैंडिल से एक ट्वीट किया उन्होंने कुछ तस्वीरें पोस्ट की और हाथ जोडने के इमोजी के साथ कैप्शन दिया थैंक्यो मैच के बाद सुनील गावसकर और कप्तान विराट कोहली ने भी हार्दिक पांडिया की जमकर तारीफ की कावसकर ने स्टार स्पुटर्स से कहा बेह बेहत प्रभावी रहे आप जानते हैं कि क्यों यह टीम प्रबंधन उन्हें टीम में चाहता है वह उस छोटे ब्लाइंग को भर देते हैं जो टीम में है इससे टीम संतलित हो जाती है वह टीम के हर जरूरत को पूरा करते हैं उन्होंने कहा वह शांदार लाइंग पर गेंद बाजी करते हैं वह उच्छाल का भी अच्छा इस्तिमाल करते हैं वह मैदान पर लाइव वायर की तरह हैं हार्दिक पांडिया टीम में यही अतरिक चीज लेकर आते हैं वह शांदार फील्डर भी हैं वह आपके लिए असंभव कैच भी पकड़ सकते हैं कुछ अच्छे राना उच कर सकते हैं और फिर बले तथा गेंस से शांदार प्रदर्शन कर सकते हैं वहीं भारतिय कप्तान विराट कोहली ने उम्मीद जताई कि इस विवाद के बाद हार्दिक पांडिया बेहतर क्रिकेटर बन कर उबरेंगे और नई उचाया हासल करेंगे हाला कि महलाओं के प्रती अनुचित टिपणी के लिए हार्दिक पांडिया को अब भी जाज का सामना करना होगा कोहली ने कहा कि पांडिया ने वापसी करते हुए इस मैच में जरूरी जजबा दिकाया और वेह सुदार की राह पर है उन्होंने कहा आपको कुछ अत्रिक्त करने की जरूरत नहीं है पांडिया जैसी स्थिती में जो भी इस में से सकारात्मकता के साथ निकलेगा वेह अपने करियर में नई उचाया हासल कर सकता है जैसा कि अतीत में हमने कई क्रिकेटरों के साथ देखा